तेरवां अध्याय जब वो मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा हे गुरू, देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है येशु ने उससे कहा क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो, यहां पत्थर पर पत्थर भी बचा न रहेगा, जो धाया न जाएगा जब वो जैतून के पहाड़ पर मंदिर के सामने बैठा था, तो पत्रस और याकूब और युहन्ना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा चौकस रहो कि कोई तुमें न भर्माए, बहुत तेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे मैं वही हूँ और बहुतों को भर्माएंगे और जब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनो, तो न घबराना, क्योंकि इनका होना आवश्य है, परन्तु उस समय अंतन होगा क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा, और हर कहीं भुईडोल होंगे, ये तो पीडाओं का आरंब ही होगा परन्तु तुम अपने विशय में चौकस रहो, क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे, और तुम पंचायतों में पीटे जाओगे, और मेरे कारण, हाकिमों और राजाओं के आगे खड़े किये जाओगे, कि उनके लिए गवाही हो, पर अवश्य है कि पहले सुसमाचार सब जाकियों में प्रचार किया जाए, जब वे तुम्हें ले जाकर सौपे, तो पहले से चिंता न करना कि हम क्या कहेंगे, जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए, वही कहना, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं, परन्तु पवित्र आत्मा है, और भाई को भाई और पिता को पुत्र खात के लिए सौपेंगे, और लड़के वाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब लोग तुम से बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज रखेगा, उसी का उध्धार होगा, सो जब तुम उस उजारने वाली घ्रणित वस्तु को जहां उचित नहीं, वहां खड़ी देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तब जो यहूदियों में हो, वे पहाडों पर भाग जाएं, जो कोठे पर हो, वो अपने घर से कुछ लेने को नीचे न उतरे और न भीतर जाएं, और जो खेत में हो, वो अपना कपड़ा लेने के लिए पीछे न लोटे, उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिलाती होंगी, और प्रार्थना किया करो, कि यह जाडे में न हो, क्योंकि वे दिन ऐसे कलेश के होंगे, कि स्रिष्टी के आरंब से, जो परमेश्वर ने स्रिजी है, अब तक ना तो हुए, और न फिर कभी होंगे, और यदि प्रभू उन दिनों को न घटाता, तो कोई प्राणी भी न बचता, परन्तु उन चुने हुऊं के कारण, जिनको उसने चुना है, उसने उन दिनों को घटाया है, उस समय यदि कोई तुम से कहे, देख देखो, वहाँ है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्चिद वक्ता, उठ खड़े होंगे, और चिन्ह, और अद्भूत काम दिखाएंगे, कि यदि हो सके, तो चुने हुऊं को भी भर्मा दे, पर तुम चौकस रहो, देखो, मैंने तुम्हे ये सब बातें पहले ही से कह दी है, उन दिनों में उस क्लेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, और आकाश से तारा गण गिरने लगेंगे, और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी, तब लोग मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्त और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे, उस समय वो अपने दूतों को भेज कर पृत्वी की इस छोर से, आकाश की उस छोर तक चारों दिशा से अपने जुने हुए लोगों को इकट्खे करेगा, अंजीर के पेड़ से ये दृष्टांत सीखो, जब उसकी डाली को अमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्म काल निकट है, इसी रीती से, जब तुम इन बातों को होते देखो, तो जान लो कि वो निकट है, वरन द्वार ही पर है, मैं तुम से सच कहता हूँ, जब तक ये सब बातें न हो लेंगी, तब तक ये लोग जाते न रहेंगे, आकाश और प्रिथ्वी डल जाएंगे, परन्तु मेरी बातें कभी न डलेंगी, उस दिन या उस घड़ी के विशय में, कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूत और न पुत्र, परन्तु केवल पिता, देखो, जागते और प्रार्थन करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वो समय कब आएगा, ये उस मनुष्य की सी दशा है, जो परदेश जाते समय, अपना घर छोड़ जाए, और अपने दासों को अधिकार दे, और हर एक को उसका काम जता दे, और द्वार पाल को जागते रहने की आग्या दे, जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा, सांज को या आधी रात को, या मुर्ग के बांग देने के समय, या भोर को, ऐसा नहो कि वो अचानक आकर तुमें सोते पाए, जो मैं तुम से कहता हूँ, वही सब से कहता हूँ, जागते रहो झाल झाल